नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel RPK electrician और इस वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी दूंगा कि समर्सिबल मोटर का सिलेक्शन यानी समर्सिबल मोटर का चुनाव कैसे करना है आपको। जब आप बोर करवा लेते हैं तब से लेकर के जब तक आप समर्सिबल मोटर नहीं खरीद लेते हैं तब तक आपके दिमाग में बहुत सारा कन्फ्यूजन रहता है कि कौन सी कंपनी का समर्सिबल मोटर लूं और कितने एचपी के लूं, कितने स्टेज के लूं। सबसे पहले आपको समर्सिबल मोटर के बारे में थोड़ी जानकारी होना ज़रूरी है, तभी आप अपने लिए अच्छी समर्सिबल और कितने फीट नीचे डालना है इसी हिसाब से अपनी समर्सिबल को चुनाव कर सकते हैं, खरीद सकते हैं। नहीं तो आपको बहुत बड़ा धोखा हो जाता है। जब आप दुकान पर जाते हैं, दुकानदार जैसे नहीं वैसे समर्सिबल मोटर आपको दे देता है, बाकी परेशानी आपको झेलनी पड़ती है। इस परेशानी से बचने के लिए आपको समर्सिबल मोटर के बारे में कुछ जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। Submersible motor, complete submersible motor में दो पार्ट होते हैं, एक मोटर अलग से होती है और पंखी अलग से होती है, जिसको ज्वाइंट करके कंप्लीट समर्सिबल मोटर बनाया जाता है। पंखी का काम अलग होता है और मोटर का काम अलग होता है। मोटर सब पंखी को घुमाती है और पंखी में एम्पुलर और बाउल्स लगे होते हैं जो पानी को ऊपर तक फेंकने में मदद करते हैं। सबसे पहले आप समर्सिबल मोटर की पंखी के बारे में कुछ जानकारी समझ लीजिए। समर्सिबल मोटर पंखी स्टेज के हिसाब से आती है, यानी समर्सिबल मोटर की जो पंखी होती है वह स्टेज के हिसाब। जब आप समर्सिबल मोटर खरीदने दुकान पर जाते हैं तो समर्सिबल मोटर के ऊपर लिखा होता है दो दस तीन सात पाँच दस, इस तरह से लिखा होता है। यानी पहला अक्षर मोटर का एचपी बताता है और दूसरा अक्षर जो होता है मोटर में जो पंखी लगी है उसका स्टेज बताता है। पंखी में स्टेज का बहुत बड़ा महत्व होता है। यदि आप स्टेज का ध्यान नहीं देते हैं तो आपको बहुत पछताना पड़ जाएगा। यानी जब समर्सिबल मोटर लेने जाते हैं तो एक बात और ध्यान में रखती हैं, वी फोर और we six. इस समय मार्केट में वी फोर और we six की मोटरें बहुत सारी अवेलेबल हैं। आपको अब यहाँ एक और बात ध्यान में रखनी है, यदि आप we six की मोटर ले रहे हैं तो उसमें जो स्टेज होता है उसका स्टेज अलग काम करता है, यदि we four की मोटर ले रहे हैं तो उसका स्टेज अलग काम करता है। सबसे पहले हम we four का स्टेज के बारे में समझ लेते हैं। यदि we four की मोटर आप ले रहे हैं उसके पंखी में सात स्टेज है और स्टेज एम्पुलर की संख्या पर निर्भर करता है, यानी किसी पंखी के अंदर जितने एम्पुलर की संख्या होती है, जो घूमने वाला पार्ट होता है पंखी के अंदर, उसी को एम्पुलर कहते हैं। उसी की संख्या के आधार पर पंखी में स्टेज बनाया जाता है। यदि पंखी 10 स्टेज की है तो आपको समझ लेना चाहिए कि इस पंखी के अंदर 10 एम्पुलर लगे हुए हैं। वी फोर की मैं बात कर रहा हूँ। वी फोर की मोटर में एक एम्पुलर का काम 20 फीट पानी को ऊपर चढ़ाना होता है। यदि वी फोर की मोटर है, 10 स्टेज की है, तो आपको यहाँ से गुणा कर लेना चाहिए कि एक एम्पुलर यदि 20 फीट पानी ऊपर चढ़ा रहा है तो 10 एम्पुलर कितने फीट पानी ऊपर चढ़ाएंगे। इस हिसाब से आप मोटर ले सकते हैं। अब we six की तरफ चलते हैं। यदि we six की मोटर आप ले रहे हैं, उसमें स्टेज का मतलब एम्पुलर की संख्या ही होता है, यानी किसी पंखी में 5 स्टेज है तो उसके अंदर 5 एम्पुलर लगे हुए हैं जो पानी को चढ़ाने का काम करते हैं। We six की मोटर में एक एम्पुलर 30 फीट ऊपर पानी चढ़ाता है। आपको ध्यान देना है यहीं पर, यानी जब we six की मोटर ले रहे हैं, we six की मोटर we four motor से मोटी ज़्यादा होती है और लंबी कम होती है। यही आपको थोड़ा कंफ्यूज होगा। We six की मोटर में एक एम्पुलर 30 फीट ऊपर पानी चढ़ाएगा, जबकि we four motor में एक एम्पुलर 20 फीट पानी ऊपर चढ़ाएगा, जब वह लोकल ब्रांड की नहीं हो, लोकल नहीं होगी तब। यदि लोकल मोटर है तो वह 20 फीट से कम ही 15 से 18 फीट के बीच में ही पानी ऊपर चढ़ाएगा। लेकिन we four motor आपकी ब्रांड है, अच्छी कंपनी की है, तो वह एक एम्पुलर 20 फीट ऊपर पानी चढ़ाएगा। पुनः से एक बार अच्छे से क्लियर कर देता हूँ। We four की मोटर एक स्टेज 20 फीट ऊपर पानी चढ़ाएगी, 5 स्टेज 100 फीट ऊपर पानी चढ़ाएगी, 10 स्टेज 200 फीट ऊपर पानी चढ़ाएगी। यदि we six की मोटर है तो एक स्टेज का मतलब 30 फीट ऊपर पानी चढ़ेगा, 2 स्टेज का मतलब 60 फीट ऊपर पानी चढ़ेगा। इसी तरह से यदि 5 स्टेज है तो 5 गुणे 30 करके आपको निकाल लेना है कि यह मोटर कितने फीट ऊपर पानी चढ़ाएगी। इसी तरह से आपको पंखी में एम्पुलर और स्टेज का गुणा गणित लगा करके आपको अंदाज़ा लगा लेना है कि हमको कितने फीट पर मोटर को डालना है और कितना ऊपर पानी चढ़ाना है। अब थोड़ी सी जानकारी आप मोटर के पंखी के बाद मोटर के बारे में भी समझ लेते हैं कि कौन सी मोटर कितने एचपी की मोटर कितने फीट तक डाली जा सकती है।
डेढ़ सौ से कम यानी 160 170 से कम फीट में एक एच पी, डेढ़ एच पी और दो एच पी की मोटर डाल सकते हैं बेटर परफॉर्मेंस के लिए, यानी मोटर में फोर्स अच्छा मिलेगा। यदि आप 170 से ऊपर फीट में यानी 170 फीट से ज़्यादा फीट में आप मोटर को डाल रहे हैं तो आपको तीन एच पी की मोटर डालना पड़ेगा बेटर परफॉर्मेंस के लिए। मोटर दो एच पी की 180, 90, 200 फीट तक चल जाती है, लेकिन उसका जो फोर्स होता है, पानी देने की क्षमता होती है, कम हो जाती है। यदि आपको बेटर परफॉर्मेंस चाहिए तो 170, 160 से कम फीट में आप एक एच पी, डेढ़ एच पी, दो एच पी की मोटर डाल सकते हैं। 170 से ऊपर 230 तक आप तीन एच पी की मोटर डाल सकते हैं। तीन एच पी की मोटर ढाई सौ, दो सौ साठ तक चल जाएगी, लेकिन उसका परफॉर्मेंस कम हो जाएगा। मैं बेटर परफॉर्मेंस की बात कर रहा हूँ। 230 और 400 फीट के अंदर आप पाँच एच पी की मोटर डाल सकते हैं और 400 फीट से ऊपर आप सात एच पी की मोटर डाल सकते हैं। आशा करते हैं कि हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कुछ अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा।